हेलो एवरीवन, तो bank nifty के अंदर हमें फ्लैट ओपनिंग देखने को मिला है। अगर ये डायरेक्टली ऊपर बढ़ता है तो हम क्या करेंगे, मार्केट के अंदर सेल करेंगे, और अगर ये डायरेक्टली गिरता है तो छोटा मोटा कैंडल बनाए तो मे बी वेट करना पड़े, लेकिन अब मार्केट ओपन हो ही गया है तो हम देख ही लेते हैं। जैसे अभी हमें ग्रीन कैंडल बनना है तो अगर ये ऊपर निकलता है तो हम रेजिस्टेंस के आसपास थोड़ा बहुत इसके आसपास कहीं ना कहीं सेलिंग का ट्रेड मार्केट के अंदर लेने वाले हैं। और ऐसा ही कुछ ना कुछ हमें निफ्टी के अंदर नजर आ रहा है। यहाँ पे भी फ्लैट ओपनिंग है तो यहाँ पे भी हम सेल साइड का ट्रेड मार्केट के अंदर बनाने वाले हैं। निकलने दो ग्रीन कैंडल, जैसे ही रिजेक्शन वगैरह नजर आएगा उसको हम एनालाइज करेंगे कि या रिजेक्शन ये सही जा रहा है, सही जाएगा या फिर ये मार्केट के अंदर रुकेगा। ठीक है, अभी बढ़ने देते हैं इसको थोड़ा, क्योंकि जब तक ऊपर जा रहा है तब तक यहाँ पे हम एंट्री फाइंड आउट नहीं कर सकते, क्योंकि ऊपर जाता हुआ कहीं कहीं तक भी मार्केट जा सकता है। लेकिन जब रिजेक्शन लेगा वो किस जोन से ले रहा है, उसके बाद कैसे वो कैंडल बना रहा है, उसके अकॉर्डिंग मार्केट के अंदर हम अपना ट्रेड को डिसाइड कर लेंगे। ठीक है, तो अब इसने रिजेक्शन लेना शुरू कर दिया है, इसके लिए हम प्रिपेयर रहते हैं, जाने नहीं देंगे कहीं पर भी। मार्केट में कोशिश ये रहती है कि अच्छे से अच्छा काम करें, लेकिन डर के काम नहीं करेंगे। जितना भी काम करना है मार्केट में जो समझ में आता है उसके अकॉर्डिंग ट्रेड लेना जरूरी है। ठीक है, अगर हम डर के मारे बैठे रहेंगे तो हमसे एंट्री नहीं हो पाएगा, और जब हम ऑप्शन में काम करें तो डर का तो कोई काम होता ही नहीं, जो करना है वो करेंगे। तो अब मार्केट में रेजिस्टेंस अच्छी जगह से लिया है, एक छोटा सा ब्रेकआउट दिया, उसके बाद कहीं ना कहीं सेलिंग आना शुरू हो चुका है और निफ्टी अभी तक कंटिन्यू मोमेंटम है। तो यहाँ पे मैं थोड़ा रुकना पड़ेगा, और अगर हम यहाँ पे रुके थोड़ा वो bank nifty के अंदर भी अंदाजा हो जाए कि यहाँ पे क्या होने वाला है। तो सब कुछ आप मैच करके चलिए कि यहाँ पे क्या चल रहा है, वहाँ पे क्या चल रहा है, सब कुछ अगर समझ में आ गया अच्छी बात है। अगर लग रहा है कि ज़्यादा कुछ संभाल नहीं सकते, कि ये भी नहीं देख सकता वो भी नहीं देख सकता, तो उस कंडीशन में आपको क्या करना चाहिए, जो आपको समझ में आता है वो देखो, क्योंकि मार्केट का काम यही होता है, जितना नजर आए और जितना आप समझ सकते हो उसके ऊपर ही आप काम करोगे तो आप अपना बेस्ट दे पाओगे। अभी मुझे लगता है थोड़ा बहुत मैं वेट कर लेता हूँ, अदरवाइज वैसे तो मैं ट्रेड ले सकता हूँ, लेकिन थोड़ा सा रिस्क है क्योंकि अभी तक निफ्टी ने कोई रेड कैंडल नहीं बनाया और निफ्टी बैंक ने छोटा मोटा रेड कैंडल बनाया था, वो भी ग्रीन कैंडल में कन्वर्ट हो चुका है। तो रिजेक्शन आएगा, अपना एंट्री मार्केट के अंदर हम कर लेंगे। रेजिस्टेंस वगैरह ठीक जगह से ले रहा है और ज़्यादा मुझे प्रॉब्लम यहाँ पे नजर आ नहीं रही है। तो चलिए यहाँ पे हम काम करना शुरू करते हैं। मैं थोड़ा बिजी हो गया था, अदरवाइज एक ट्रेड तो अपना मिस हो गया, लेकिन ऐसा तो चलता रहता है, मुझे जाना ही पड़ा। खैर अभी हमें, मुझे लगता है कि मार्केट अगर हमें ऊपर मिलता तो हम सेल कर सकते थे, अब ये कहीं ना कहीं नीचे आ चुका है। तो जिस प्रकार का ये सेलिंग है, यहाँ से एक रिट्रेसमेंट या फिर अपसाइड का मोमेंटम यहाँ पे हमें देखने को मिलने वाला है। ज़्यादा ऊपर तो मे भी ना जा पाए, लेकिन ये जो हाईएस्ट पॉइंट है मार्केट में, ये दोबारा से टेस्ट यहाँ पे होने वाला है। मार्केट यहाँ पे एक रेंज बनाकर काम करने वाला है। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, सैंतालीस छः सौ का कॉल ऐड करूंगा और हाईएस्ट क्वांटिटी एक बार हम जितना ले सकते हैं उतना हम रखेंगे।
उसके बाद सैंतालीस सात सौ का कॉल ऐड करते हैं, यहाँ पे भी सेम क्वांटिटी बाय करेंगे। और मार्केट के अंदर बाईस सौ का हम कॉल ऐड करते हैं निफ्टी के अंदर। फिर निफ्टी में मैं काम कर तो लेता, लेकिन उसको एक दो एक्सपायरी मुझे इग्नोर करना होगा क्योंकि इसमें छोटा मोटा प्रॉब्लम हो सकता है मार्केट में, उसमें सिचुएशन थोड़ा समझना पड़ेगा, उसके बाद ही हम उसमें काम करना शुरू करेंगे। तो बात करते हैं कि यहाँ पे हमने कॉल साइड का पोजीशन क्यों बनाया। देखिए शुरुआत में अगर मुझे काम करने का मौका मिलता तो मैं क्या कर सकता था, पुट साइड में काम कर सकता था, क्योंकि मार्केट में क्या था, इस मोमेंटम के कारण यहाँ पे अपर साइड कोई भी सेलर के एसएल वगैरह अवेलेबल नहीं थे। दूसरा यहाँ पे जो सेल वगैरह करके बैठे थे उनका मार्केट में इस मोमेंटम के कारण प्रॉफिट वगैरह बुकिंग हो गया होगा। इसलिए मैंने क्या किया था कि मार्केट के अंदर यहाँ पे अगर सेलर वगैरह अवेलेबल नहीं है, जैसे ही मार्केट ऊपर मिलेगा वहां पे मैं सेलिंग मार्केट के अंदर करना है। मार्केट ने बहुत अच्छी जगह से रेजिस्टेंस लिया, मार्केट कंटिन्यू गिरावट में भी आ गया, जो कि हमारे लिए काफी अच्छी बात रहा। लेकिन मैं यहाँ पे ट्रेड वगैरह नहीं कर पाया क्योंकि मुझे कहीं पर जाना पड़ा। अब मार्केट के अंदर जैसे नीचे मिला वहां पे मैंने बाय क्यों कर लिया, क्योंकि मार्केट क्या करने वाला है, एक रेंज के अंदर रहने वाला है। ये जितना नीचे आया देखिए उतना ही तेजी से ऊपर आ गया, तो अब ये यहीं पे रुक जाएगा, तो हमें उसका ध्यान रखना है। काफी अच्छा प्रॉफिट अपना यहाँ पे हो गया, तो टारगेट वगैरह में भी हम बुकिंग भी कर सकते हैं या फिर हल्का फुल्का रुक भी सकते हैं। तो यहाँ पे हम अपनी पोजीशन से एग्जिट कर लेते हैं क्योंकि मार्केट में देखिए अचानक से अपना प्रॉफिट हुआ है, तो ज़्यादा अगर हम यहाँ पे टाइम लेकर बैठे रहें तो मार्केट में सिचुएशन थोड़ी बहुत ख़राब हो सकती है। यहाँ पे हमने जो काम किया था वो इसीलिए किया था कि मार्केट अगर ऊपर मिलेगा तो हमें यहाँ पे सेलिंग करना चाहिए, वो तो ट्रेड हम नहीं कर पाए, मैं थोड़ा सा बिजी था। लेकिन जैसे मुझे लगा कि नीचे मार्केट मिल रहा है, सपोर्ट वगैरह के आसपास आ चुका है, मार्केट यहाँ पे एक अपसाइड वगैरह का मोमेंटम दे सकता है। क्यों दे सकता था, क्योंकि मार्केट अगर ये कंटिन्यू गिरता ना तो फिर ये सैंतालीस पाँच सौ के नीचे जाकर काम नहीं कर पाता, तो मार्केट में यहीं कहीं से रिवर्सल आना था, या तो थोड़ा बहुत नीचे आकर हो जाता या फिर मार्केट ने यहीं से अपसाइड का मोमेंटम निकाल दिया। तो ये तो आप कह लीजिए एज स्कैल्पिंग अपना प्रॉफिट मार्केट के अंदर बन गया। लेकिन यही बात होती है कि आपको मैं समझाना यहाँ पे क्या चाहता हूँ कि कभी-कभी हमें लगता है कि अपना कोई ट्रेड मिस हो जाएगा तो फिर हमें ट्रेड मिलेगा ही नहीं, फिर मार्केट के अंदर हमारे साथ क्या होगा, हम वहाँ पे ट्रेड करने के लिए जल्दबाजी कर लेते हैं और इसी वजह से अपना ट्रेड में भी कभी-कभी गलत भी हो जाता है। तो ट्रेड तो अपना ये गलत नहीं होता अगर हम यहाँ पे ट्रेड लेते, लेकिन मैं यहाँ पे अवेलेबल नहीं था। उसके बाद हमें यहाँ पे क्या नजर आया था कि मार्केट के अंदर ये जो मोमेंटम है, इस मोमेंटम के कारण यहाँ पे सेलर नहीं है तो मार्केट एक बार गिरावट किया है, लेकिन यहाँ पे जो बाइंग करके बैठे हैं वो भी काफी अच्छे प्रॉफिट मार्केट के अंदर बैठे हैं। तो मार्केट में ऐसा नहीं कि इनको डायरेक्टली टारगेट किया जा सकता है, मार्केट क्या करेगा फिर से घूमेगा, फिर ये क्या करेगा रेजिस्टेंस लेके फिर से नीचे आ जाएगा। ऐसा कुछ यहाँ पे मोमेंटम मुझे लगता है पॉसिबल होने वाला है। इसलिए मुझे लगा कि ये अगर रेजिस्टेंस को दोबारा से टेस्ट कराए और अगर अपना प्रॉफिट वगैरह कम कर सकता है तो वहां पर एग्जिट ले लेना चाहिए। और ये तो एक ही मिनट के अंदर लगभग अपना प्रॉफिट हो गया, तुरंत हमने ट्रेड बनाया, उसके बाद अचानक से मोमेंटम मार्केट के अंदर अपसाइड का आ गया। निफ्टी ने ज्यादा मोमेंटम तो नहीं किया, लेकिन हाँ ये भी अपसाइड का मोमेंटम करा है और ऑलमोस्ट एक छोटी सी रेंज बना के मार्केट काम करा है। इस बार रेंज का हो सकता है ब्रेकडाउन वगैरह में मार्केट कन्वर्ट हो जाए, लेकिन तब तक मार्केट के अंदर सिचुएशन चेंज हो जाएगी, इसलिए हमने क्या कर दिया अपना प्रॉफिट वगैरह बुकिंग करके मार्केट के अंदर निकल गए। तो आज अपना क्विकली प्रॉफिट हो गया तो अच्छी बात है, मार्केट काफी ज्यादा वोलाटाइल है, ऐसी मार्केट से जितना जल्दी निकल जाए उतना ही बेस्ट है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।